दिक्कत जो Tata Nexon Owners को काफी बार फेस करनी पड़ती है वो यह है कि reverse gear का properly ना engage होना जैसे हम clutch दबा के reverse gear को engage करते हैं तो reverse gear engage तो हो जाता है पर जैसे clutch छोड़ने के बाद reverse gear आवाज करता है और अपने आप ही neutral हो जाता है और ये दिक्कत बहुत ही common है बहुत सारे लोगों को मैंने इस दिक्कत को face करते हुए देखा है और ये मैं भी face कर रहा हूँ same problem मेरी Nexon में भी है तो इसका simple सा solution जो मैंने निकाला है और जो मैं रोज यूज़ करता हूँ अगर मेरी car कभी भी reverse gear में problem देती है तो बस simply clutch को press करो, first gear engage करो, हलका सा गाड़ी को move करो, उसके बाद neutral करो अपनी car को and then reverse gear engage करो properly gear engage होगा, कभी problem नहीं आएगी, अपने gears का ध्यान रखें, gear lever को forcefully कभी भी engage ना करें किसी भी gear में